दोस्तों बार बार कंदा उतरना ऐसी प्राब्लम में जिसके बारे में समाज में पूरी जानकारी नहीं है जब कंदा उतरता है तो पेशेंट या तो पहलवान के पास या मालिश कराने वारे डॉक्टर के पास चल जाता है इसलिए इंडिया के हर कोने से लोग है वो मेरा चैनल देखते हैं और उनको पता जलता है कि एक जगे ऐसी है जहांपे कि एलाज पूरा 100% से हो रहा है जो चार्जेश थे वो भी सरकारी अस्पताल से भी कम है और बार बार आना भी नहीं पड़ रहा है उस बज़ा से मेरा बार बार डिस्लोकेशन होता था पंदरा से बीस पार आप खुदी चड़ा देते थे या दॉक्तर के बाद में उससे कोई फायदा नहीं मिलता था बाद में फिर उतर याता था आपने कभी टॉक्टर से यह नहीं पूछा गया कि इसका कोई जड़ से सॉल यहां का उप्रेशन का एक्सप्रियन्स कैसा रा कितना दर्द होता इस जड़ था इस्टाहिएम करें पाद जो चीज में सोच रहा था वह विल्कुल पताई नहीं पड़ा मुझे आपके मान में ड़ था होगा कि बहुत जादा दर्द तर आपका मतलब जो आप यहां पर आ जिनको बार-बार कंदा उतर रहा है तो रिकमेंड करो कि यहां सकते हैं जी सर मैं करूंगा सर मैं यह कहना चाहता हूं कि एक बार राय लेने जरूर आए और बाद में जो भी उनका वह अच्छे से कराएं यहां पर दोस्तों आपको समझाना चाहूंगा कि देखें बार-बार कनदा उतरना उतरना प्रावलममें उसमें दो प्रावलममो ती तो बैंकार्ट लीजिन होते हैं एक हिल्सहां होता है इक बोन लोस होता तो इस चीज का इलाजud कूरन चट्नी शी त यह पीजिए टर्पी से तो अपरेशन तो अब आपको कौन सा उपरेशन कराना है अर्थरोस्कोपी या लटार जेट वो कई बातों पर डिपेंड करेगा और एक्सामपल अगर आपको कुछ छोटा मोटा काम करना है आपका जो मेन काम है वो सेडेंट्री है आप टीचर है जादा कोई दिप करने का नहीं है अकाउंटेंट है या कैशियर हैं बैंक में काम करते हैं तब आप आर्थरोस्कोपी सवज़िदी करा सकते हूँ लेकिन अगर आप पुलिस में हैं, आर्मी में हैं, किसान हैं, मजदूर हैं, आपको भारी काम करना है, आपकी एज कम है, आप गेम खेलना चाहते हो, तो आपके लिए लिए लटार जेट बढ़िया रहेगा, दोनी ऑपरेशन की सुईधा हमारे हैं, सरकारी, अस्पताल से पी